hello दोस्तों, आज मैं आपके लिए pakke aam की बहुत ही मज़ेदार डेजर्ट recipe लेकर आई हूँ। market में ये डेजर्ट आप बहुत महंगे में खाते हैं, लेकिन घर पर बहुत ही सस्ते में पूरे परिवार के लिए बनाकर तैयार कर लेंगे। इसे ना केवल बच्चे बल्कि बड़े भी खाने के लिए टूट पड़ेंगे। तो फिर देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ दो pakke aam को रफली कट कर लिया है। अब एक आम के टुकड़े पर लंबाई में कुछ कट्स चाकू से लगा लेते हैं और उसके अपोजिट साइड भी हम पैरेलल कट लगा लेते हैं, जिससे कि आम में इक्वल साइज के क्यूब्स बन जाते हैं। इन सभी क्यूब्स को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इस कटे हुए क्यूब्स का यूज़ हम बाद में करेंगे गार्निशिंग के लिए। आम के बड़े टुकड़ों को हम रफली कट कर लेते हैं और इसके पल्प को स्पून से निकाल कर रख लेते हैं और ऐसे सारे ही आम के पल्प हम निकाल लेते हैं। अब इस आम के पल्प को हम डालेंगे मिक्सी ग्राइंडर में और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसका पेस्ट बनाने के लिए हम इसमें पानी वगैरह ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ आम का पेस्ट रेडी है। अब हम चलते हैं गैस की ओर। हम एक पैन को गैस पर चढ़ा देते हैं और उसमें डालते हैं एक चम्मच घी। और घी के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे लगभग 100 ग्राम सिवई। आपके पास बारीक मोटी जैसी भी सिवई हो आप इसमें डाल सकते हैं। और इसे लो फ्लेम पर हम एक से डेढ़ मिनट तक भून लेते हैं या जब तक भूनते हैं जब तक कि इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्रेंड्स, जो मैंने यहाँ सिवई यूज़ करी है वो पहले से रोस्टेड थी, पर मैं इसे घी में आधे सेकंड के लिए और भून लेती हूँ, जिससे कि घी का सोंधापन इसमें आ सके। और यदि आपकी सिवई भुनी हुई नहीं है तो सिर्फ एक मिनट ही लगेगा सिवई को भुनने में और सिवई भुनकर तैयार हो जाएगी। इसके बाद अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा ग्लास दूध। यहाँ दूध हम थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि पकने पर सिवई दूध को थोड़ा एब्जॉर्ब कर लेगी। और जब दूध गर्म हो जाता है तब इसमें हम डालते हैं आधा कप चीनी। आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, मुझसे वो क्लिप गलती से ही डिलीट हो गई। तो अब चीनी को हम अच्छे से दूध में मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के साथ ही हम इसे ढककर दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर और पका लेंगे। दो मिनट में ही हमारी सिवई पककर तैयार है। तो सिवई को भुनने में सिर्फ एक मिनट लगता है और इसे पकने में दो मिनट, तीन मिनट में ही ये बनकर एकदम तैयार है। तो गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और सिवई को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। इसे हम रूम टेम्परेचर पे आने देते हैं। तो एक बाउल में अब सिवई के ठंडे मिश्रण को हम डाल देते हैं। तो यहाँ एक दूसरे बाउल में हम लेंगे दो बड़े चम्मच सब्जा के बीज, जिसे कुछ लोग चिया सीड के नाम से जानते हैं, और इसमें हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये बीज काफ़ी ट्रेंडिंग में है। इनका यूज़ सभी प्रकार के डेजर्ट, कस्टर्ड और faluda में किया जाता है।
इन्हें खाने पर कटकट की आवाज़ आती है और इनकी तासीर ठंडी होती है, तो इसे खाने से हमारा पेट रहेगा ठंडा। इसे पानी में मिक्स करने से पहले ये थोड़े ब्लैक दिख रहे थे, लेकिन पानी में इसे 15 मिनट सोक करने पर इनका कलर ग्रे कलर का हो जाता है और ये ट्रांसपेरेंट नज़र आते हैं। तो आप देख ही सकते हैं कि 15 मिनट बाद इनका कलर कैसा चेंज हो गया है। तो अब सेवई के ठंडे मिश्रण में हम डालेंगे आम की तैयार की हुई प्यूरी को और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें कभी भी गरम-गरम दूध में आम को नहीं डालना चाहिए, नहीं तो दूध फट सकता है। यहाँ सेवई एकदम ठंडी है और आम की प्यूरी को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बनाने वाले हैं market में मिलने वाला mango faluda. आज इसे हम घर की सेवई से ही बनाकर तैयार करेंगे। अब इस बाउल को हम फ्रिज में रख देते हैं जिससे कि ये अच्छे से ठंडा हो सके। फिर हम फालूदा बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं सब्जा के बीज, कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट जिसमें बादाम और किशमिश है, आप अपनी पसंद अनुसार ले सकते हैं, और कुछ कटी हुई चेरी। तो अब mango faluda बनाने के लिए एक ग्लास में हम डालेंगे लगभग दो चम्मच सब्जा के बीज, साथ ही डालेंगे रोज़ सिरप। यहाँ पर मैंने रूह अफ़ज़ा का यूज़ करा है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर शाही फालूदा में ये डला होता है। तो अब ठंडा ठंडा मैंगो और सेवई का फालूदा लगभग दो चम्मच के बराबर इसमें डाल लेते हैं और साथ में ही डालते हैं सब्जा के बीज। सब्जा के बीज फालूदा में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट और साथ में ही डालेंगे कटी हुई चेरी। अगर आपके पास इनमें से कुछ ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, फिर भी ये mango faluda बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अब हम डालेंगे लगभग एक स्कूप के बराबर वैनिला आइसक्रीम और इस आइसक्रीम की recipe की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से इसे बना सकते हैं। अब इसे मैं कुछ चेरी और कटे हुए आम जो शुरू में ही रख रखे थे उनसे गार्निश कर देते हैं। ये टेस्टी ठंडे ठंडे mango faluda की recipe आपको पसंद आई तो करें इस वीडियो को like, channel को subscribe, video को friends और family में share. चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में नई recipe के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।